नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जब आप scholarship का फॉर्म ऑनलाइन भर रहे हैं तो bank account details डालने का option नहीं आ रहा है, केवल व्यक्तिगत विवरण डालने का option आ रहा है। अब आपके मन में सवाल आएगा कि अगर हम bank account details नहीं डालेंगे तो scholarship का पैसा कैसे आएगा। वीडियो को अंत तक देखें। इस वीडियो में हम सभी चीज़ें डिटेल्स में बताने वाले हैं। अगर आप वीडियो को अंत तक देखते हैं तो आपका problem सॉल्व हो जाएगा। अगर हमारे इस वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिलेगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, जब मैं छात्रवृत्ति है तो आवेदन पत्र भरे पर क्लिक करता हूँ तो नेक्स्ट पेज आता है। इस पेज में पंजीकरण विवरण और व्यक्तिगत विवरण देखने को केवल मिल रहा है, बैंक विवरण देखने को नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, अब इस पोर्टल से बैंक विवरण को हटा दिया गया है। अब आपको bank account details डालने की ज़रूरत नहीं है। अब आपके मन में सवाल आएगा कि पैसा कैसे अकाउंट में आएगा। अब आपके scholarship का पैसा उसी अकाउंट में आएगा जो bank account आपके आधार कार्ड से सीड है, यानी कि एनपीसीआई से लिंक है। अगर आप जानना चाहते हैं कि scholarship का पैसा कौन से bank account में आएगा या कौन सा bank account हमारे आधार कार्ड से सीड है, एनपीसीआई से लिंक है, तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चलिए बताता हूँ। सबसे पहले कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है और टाइप करना है my Aadhaar dot G O V dot in. Type करने के बाद सर्च करना है। उसके बाद सबसे ऊपर वाले link my Aadhaar dot U I D I dot G O V dot in पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप आधार कार्ड के ऑफिशियल पोर्टल पर आ जाएंगे। इस पोर्टल का इंटरफेस आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। अगर आप डायरेक्ट इसी पोर्टल पर आना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा हूं। लिंक पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इस पोर्टल पर आ सकते हैं। आपको नीचे आना है। जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखने को मिलेगा bank seeding status. आपको bank seeding status पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में यहाँ पर आधार नंबर डालना है, इस कैप्चा कोड को यहाँ पर डालना है और लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन विथ ओटीपी पर क्लिक करेंगे, आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर छः अंक का ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पर डालना है और लॉगिन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप इस पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको फिर से bank seeding status पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही नेक्स्ट पेज आएगा। इस पेज में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि कौन सा bank account आपके आधार कार्ड से सीड है, एनपीसीआई से लिंक है। यहाँ पर जिस भी बैंक का नाम देखने को मिलेगा, scholarship का पैसा उसी अकाउंट में जाएगा। सो दोस्तों, इस तरह से आप देख सकते हैं आधार कार्ड के साथ कौन सा bank account सीड है।